Hello everyone, welcome to my channel kavitakahomestyling में आप सबका फिर से स्वागत है। आज हम एक बहुत ही अच्छी झटपट बनने वाले नाश्ते की रेसिपी बना रहे हैं, जिसका नाम है besan ka toast. ये रंग बिरंगी डिफरेंट काइंड ऑफ वेजिटेबल, जितनी भी आपके घर में वेजिटेबल्स हों फ्रिज में से निकालिएगा, उनकी चॉपिंग कटिंग थोड़ा बारीक बारीक, थोड़ी फाइन कटिंग फाइन चॉपिंग करके उन सबको यूज़ करके आप एक बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी नाश्ता जो कि बहुत ही झटपट, बहुत ही मिनटों में तैयार होता है, कोई आलस नहीं, कुछ नहीं, बहुत जल्दी से तैयार हो जाता है। हम आज शेयर करते हैं आपके साथ। This is best for school tiffin and आपके घर के नाश्ते के लिए भी बहुत अच्छी रेसिपी है। आपके पास जितनी भी वेजीज हैं, जो कि मेरे फर्स्ट क्लिपिंग में आपने देखा होगा, सारी लीजिएगा, फाइन चॉपिंग कीजिएगा, थोड़ा सा अनियन भी चॉपिंग कीजिएगा, उसके साथ थोड़ा सा बेसन, डिपेंड ऑन कि आप कितने लोगों की सर्विंग के लिए बना रहे हैं उस हिसाब से ऐड करके आपको बैटर को ना तो बहुत ज़्यादा लूज़ बनाना है, ना ही बहुत ज़्यादा टाइट बनाना है, आपको मीडियम टाइप का बैटर रखना है। उसमें नमक, मैंने हल्दी नहीं डाली क्योंकि येलो होता है बेसन ऑलरेडी, थोड़ी सी हींग, और आप, आपको डाइजेशन चाहिए तो आप थोड़ी सी अजवाइन ऐड कर सकते हैं, बट मैंने स्किप किया है क्योंकि अजवाइन का टेस्ट हर एक चीज़ में मुझे बहुत पसंद नहीं आता है और बच्चे नहीं खाते हैं। एंड उसके साथ मैंने सब्ज़ी मसाला डाला है, थोड़ा सा चिली, मैंने लाल मिर्च पाउडर भी डाला है, और मैंने इसमें चाट मसाला भी ऐड किया है। चाट मसाला से थोड़ा फ्लेवर अच्छा आता है। ये सब डालकर आप इसको बहुत अच्छे से मिक्सिंग बॉल में मिक्स कीजिएगा। पहले इसको ड्राई मिक्स कर लीजिएगा वेजिटेबल्स के साथ, जितनी भी आपने चॉप्ड की हुई वेजिटेबल्स इसमें ऐड किए। उसके बाद आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, बैटर की बैटर की नीड के हिसाब से इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कीजिएगा और हींग ज़रूर डालिएगा, हींग का इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। ये सब डालने के बाद आप एक मीडियम, मतलब ना बहुत थिक ना बहुत टाइट तरह का एक बैटर बनाकर तैयार कर लीजिएगा और रेस्ट करने के लिए उसे दस से दस मिनट के लिए रख दीजिएगा। दस मिनट के लिए आप रख देंगे तो सारा जो अगर कोई बेसन के लम्प्स होंगे वो सब भी डिज़ोल्व हो जाएँगे। उसके बाद आपने पहले तवे को प्री हीट किया, चाहे तो आप इसे नॉन स्टिक के तवे पे बनाइए, चाहे आप इस पे बनाइए। मैं इसी में बनाती हूँ, मुझे लोहे के तवे में काम करना ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि इसमें सिकाई बहुत अच्छी होती है। प्री हीट किया, उस पर बहुत ही कम ऑयल में बनता है ये, बहुत ही कम ऑयल। अगर हम डीप फ्राई करें तो उसमें बहुत ऑयल भर जाता है। जब हम ब्रेड पकौड़ा बनाते हैं या इस तरह के कोई भी टोस्ट बनाते हैं या ब्रेड रोल्स बनाते हैं, ये बहुत ही लेस ऑयल में बनने वाला है। आपने इस तरह से इसको डंक किया, थोड़ा सा अपने बैटर के अंदर ब्रेड को लेकर थोड़ा सा डुबोया, हल्का सा, बहुत दबाना नहीं है, बहुत देर तक उसको रखना भी नहीं है। Then जब आपका वो एक तरफ से लगे, आपने चेक करना है इसको, आप नाइफ़ की हेल्प से किनारों को देखिएगा कि ये चिपक रहा है या छोड़ रहा है तवे को। और देखिए ये बहुत अच्छे से, हल्का सा मैंने ऑयल लगा के देखा, हाँ ये इसको किनारे को छोड़ रहा है, that means ये उस साइड से अच्छे से सीख चुका है। फिर अब क्योंकि मैं एक हाथ से वीडियो बना रही हूँ अपने फ़ोन को यूज़ करके, तो मैं दोनों हाथों का यूज़ नहीं कर पा रही हूँ। आप दो हाथ से दो पलटों की हेल्प से आप इसको टर्न कर दीजिएगा। टर्न करने के बाद आप इसको बहुत देखिए इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है सेकने के बाद। और जिन लोगों को बेसन का फ्लेवर अच्छा लगता है वो इस फ्लेवर को बहुत इंजॉय करके खाएंगे। जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करें। उसके बाद हम दोनों तरफ से इसको बहुत अच्छे से सेक लेंगे। बस हमारे टेस्टी, हेल्दी, मज़ेदार, क्रिस्पी टोस्ट तैयार हैं खाने के लिए। फिर आप चाहे तो इसके बेस बीच में से कटिंग करके इसको ट्रायंगुलर शेप में कर दीजिएगा और फिर आप इसको एंजॉय कीजिए। आप इसको चटनी के साथ, सॉस के साथ एंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि ये full of loaded with vegetables है, तो ये बहुत ही अच्छे टोस्ट हैं। आप बच्चों के टिफ़िन में भी इसको दे सकते हैं और बहुत अच्छी रेसिपी है ये। आप इसको दो तरह से बना सकते हैं। मैंने इसी तरह के बैटर में एक तो सिंपल ऐसे बनाया जो कि हम सॉस के साथ खा रहे हैं। दूसरे तरह के टोस्ट में मैंने टोस्ट बनाया। टोस्ट को बनाने के बाद उसको बीच में से कट करके मैंने उसमें मेयोनीज़ को ऐड किया, जो हमारी बर्गर बनाने वाली मेयोनीज़ आती है, और उस बर्गर बनाने वाली मेयोनीज़ को ऐड कर लगाया हमने दोनों स्लाइसेस में, और फिर उस उसको हम बिना सॉस के एंजॉय करेंगे, क्योंकि मेयोनीज़ वाली सॉस के साथ बहुत अच्छा टेस्ट नहीं देती है, वो वैसे ही अच्छी लगती है। बस खाइए, एंजॉय कीजिए। Thanks for watching.